बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. जैसे कि एक दो दिन में Ramzan मुबारक शुरू होने वाले हैं, तो कुछ टाइम सेविंग टिप्स मैं आपको यहाँ पे शेयर करूँगी अपनी वीडियो में। और क्योंकि Ramzan में इतनी हिम्मत भी नहीं होती और इबादत के लिए टाइम बहुत कम होता है, तो इस वजह से हमें ज़्यादा से ज़्यादा इबादत के लिए टाइम सेव करना होता है। तो उसके लिए कुछ मेक एंड फ्रीज़ चीज़ें हमारी बहनें पहले से ही रख लेती हैं। तो यहाँ पर मैं आपके साथ कुछ टिप्स शेयर करूँगी और अभी मैं आपके साथ एक स्प्रिंग रोल्स की recipe शेयर कर रही हूँ, जिसके लिए मैंने दो तीन जवे लहसुन के क्रश करके डाले हैं दो टेबल स्पून ऑयल में, और साथ ही एक टीस्पून मैंने इसमें मक्खन भी डाल दिया है। ऑयल थोड़ा सा गर्म हो और लहसुन को सौते करने के बाद इसमें मैंने बंद गोभी डाल दी है और साथ ही मैं शिमला शिमला मिर्च डाल दूँगी। बंद गोभी को पाँच से दस सेकंड तक पकाएंगे। ये मीडियम टू हाई फ्लेम पे बनाएंगे क्योंकि सब्जियां पानी छोड़ देती हैं तो फिर वो रोल्स उसके सही नहीं बनते। इसी तरह से कुछ गाजरें डाल दी हैं। आप अपने हिसाब से वेजिटेबल का रेशो रखें। ये चिकन मैंने बॉईल कर लिया था थोड़ा सा नमक डाल के और दो तीन जवे लहसुन के डाल के, तो इसको अच्छा सा नरम बॉईल करना है आपने। इसको श्रेड करके डाल दिया है। इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पे बनाएंगे। थोड़ी देर इनको cook करने के बाद इसमें मसाले शामिल करेंगे। कुटी हुई लाल मिर्चें डाली हैं मैंने, काली मिर्चें डाली हैं और चिकन पाउडर डालूँगी मैं एक चम्मच भर के, और एक चम्मच मैंने नमक का डाल दिया है। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से शामिल करें। जब ये बैटर बन जाए तो आप उसमें टेस्ट कर सकते हैं। अगर सॉल्ट आपको कम लग रहा हो तो आप और भी शामिल कर सकते हैं। सोया सॉस डालूँगी मैं एक टेबल स्पून, एक टेबल स्पून ही मैं इसमें चिली सॉस डालूँगी और विनेगर भी आप इसमें एक टेबल स्पून डाल दिएगा। और ये वाइट पार्ट डाला है मैंने स्प्रिंग अनियंस का। इसको पाँच से छः सेकंड के लिए हम पकाएंगे। इसके बाद फ्लेम ऑफ कर देंगे और फ्लेम ऑफ करने के बाद मैं इसके ऊपर इसका ग्रीन पार्ट डाल दूँगी। ये स्प्रिंग अनियन का ग्रीन पार्ट है, इसमें शामिल कर देंगे। और इस बैटर को हम थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए रखेंगे। हम रूम टेम्परेचर पे ही इसको ठंडा करेंगे। दूसरी तरफ रोल को बनाने के लिए मैंने इस एक घोल बना लिया है मैदे का, एक स्लरी सी बना लें। और ये शीट्स हैं जो कि मैंने मार्केट से ही ली हैं। आप चाहें तो होममेड शीट्स भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपको बनानी आती हो। मैं मार्केट से ही बाय करती हूँ। और इसको मैं तो डायमंड शेप में रोल करती हूँ क्योंकि मुझे यही वाली शेप ज़्यादा इज़ी लगती है। इसको एक कोना आप अपनी तरफ रख लें और इस तरह से जैसे कि आपको मैं वीडियो में दिखा रही हूँ, और जो स्लरी हमने बनाई थी मैदे की, उसके साथ हम इसकी बाइंडिंग कर लेंगे। और ये देखें एक फ़र्स्ट क्लास बहुत ज़बरदस्त सा रोल बन के तैयार है। इसका एक और भी शेप है जिसमें क्योंकि वो मुझे थोड़ा सा ज़रा मेरे से सही बनता नहीं है तो मैं यही वाला शेप बनाती हूँ। ये आप बिल्कुल सीधी पट्टी रखेंगे और उसके बीच में बैटर डालेंगे। बैटर आपकी मर्ज़ी है, ज़्यादा और कम आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो ये क्योंकि मुझसे ज़रा थोड़ा रफ़ बनता है, आप देख सकते हैं, तो आप इस तरह भी इसको बना सकते हैं। और ये इसके ऊपर स्लरी लगा लें, ऊपर भी लगाएं और इसको अंदर की साइड पे भी लगाएं, क्योंकि ये ज़्यादा सही तरह से मुझसे चिपकता नहीं है, लेकिन इसके इस तरीके से थोड़े से नीट रोल्स बन जाते हैं अगर आप इस तरीके से बनाना चाहें। वरना एक इसी तरह फिर मैं जो डायमंड शेप बनाती हूँ, आप उसके तरह से आप एक कोना अपनी तरफ रखें, उसमें बैटर डालें और बैट इसको टाइट करके बंद करना है इस तरह से, इसमें एयर ना रहे क्योंकि ये फिर बहुत फूले फूले से बनते हैं तो उस तरह से फिर फ्राई सही नहीं होते। और इसके अगले कॉर्नर के ऊपर आप स्लरी लगा लें। ये जो घोल आपने बनाना है ये बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाना और बहुत गाढ़ा भी नहीं बनाना। और देखिए कितना नीट सा एक लुक आ गया है इसका। इसी तरह की काफ़ी सारी स्प्रिंग रोल बना के तो मैं इसमें ज़िप लॉक बैग में डाल के दिखा रही हूँ आपको। आप इसमें भी इसको फ्रीज़ कर सकते हैं, लेकिन ख़्याल रहे कि ये अलग-अलग हों, जुड़े हुए ना हों आपस में, क्योंकि फिर जब फ्रीज़ हो जाते हैं तो फिर इनको आप तोड़ेंगे तो ये ख़राब हो जाते हैं। या फिर इस तरह का कोई बॉक्स आपके पास है तो आप उसमें भी इसको सेव कर सकते हैं। इसके बीच में आपने ये पार्चमेंट पेपर रखना है या कोई भी पेपर रख लें बीच में, ताकि वो, या पॉलीथीन का बैग अक्सर लोग रखते हैं, लेकिन बेस्ट यही होता है कि आप पार्चमेंट पेपर रखें और इनको अलग-अलग से इस तरह से सेव कर लें। इस तरह फ्रीज़ करने पे ये आपके टूटते भी नहीं हैं और इज़िली आप इनको फ्राइंग करने से पहले निकाल सकते हैं। तो ये देखिए मैंने दोनों तरीके आपको बता दिए हैं। अब मैं कुछ रोल फ्राई करके दिखाऊंगी आपको। इसका ऑयल ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। अगर आप इसको फ्राई करने लगे हैं तो उससे पहले आप थोड़ा ऑयल चेक करें। मीडियम फ्लेम पे रखें आप इसको, बल्कि मीडियम लो फ्लेम पे रखें, क्योंकि ये पतले होते हैं, जैसे कि इसकी पट्टियाँ आपने देखी होंगी, तो ये फ़ौरन जल जाते हैं अगर ज़्यादा हीट पे आप इनको बनाएंगे। तो मीडियम लो हीट पे आप इनको डालें और इनको अच्छी तरह से अंदर तक कुक करें। ये देखिए लाइट गोल्डन सा कलर आ गया है और हमारे बहुत अच्छे मज़े के क्रिस्पी रोल बन के तैयार हैं। मैं आपको तोड़कर भी दिखाती हूँ।
क्योंकि इस तरह की चीज़ें पहले से फ्रीज़ करके रखें आप तो इफ्तारी के वक्त आपको ज़्यादा टेंशन नहीं होती और आप जितनी भी आपकी फ्रोज़न चीज़ें होती हैं आप उसी वक्त उनको फटाफट मिनटों में बना सकते हैं। अब मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि कुछ टिप्स ऐसी कि जिससे आपका बहुत सारा टाइम बच जाता है। ये शिमला मिर्चें हैं, इनको मैं छोटा-छोटा काट लूँगी। जैसे कि हम लोग यूज़ करते हैं चाइनीज़ खाने बनाने में, या जैसे अभी मैंने स्प्रिंग रोल बनाए हैं तो उसमें भी इस शेप में, आप स्क्वायर शेप में भी काट के इनको सेव कर सकते हैं। तो मैंने ज़िप लॉक बैग में डाल लिए काफ़ी सारी काट के, और इस तरह से इनको फ्रीज़र में रख देंगे। और जब आपको जितनी क्वांटिटी में चाहिए हो, आप चाहें तो छोटे ज़िप लॉक बैग में पोर्शन बनाकर भी रख सकते हैं। इसी तरह से लेमन आपको बहुत टाइम लग जाता है बाज़ औक़ात इफ़्तार से पहले लेमनेड जो लोग पीते हैं या ज़ाहिर है हर घर में ही बनाया जाता है, तो उसके लिए आपको काफ़ी टाइम लग जाता है लीमू का रस निकालने में और उसमें। तो आप पहले से ही ये रस निकाल के रख दें। आप या तो आप बॉटल में सेव करें, लेकिन मैं बॉटल में प्रेफर नहीं करूँगी क्योंकि उसमें इसका टेस्ट चेंज हो जाता है। तो इस तरह आप ब्लॉक बना लें। आप जैसे ये बर्फ़ जमाते हैं तो इसी में आप इसको जमा लें। और ये देखें बहुत अच्छे से जम गई। मैंने ओवरनाइट के लिए रख दिए थे फ्रीज़र में। तो किसी ज़िप लॉक बैग में आप इनको सबको इकट्ठा डाल दें और आपने अगर एक जग बनाना है, दो जग बनाने हैं, उस क्वांटिटी के हिसाब से आप एक ब्लॉक डालें, दो ब्लॉक डालें। ज़्यादा लेमन जो पसंद करते हैं ज़्यादा लेमन यूज़ करें। तो इस तरह से इनके टेस्ट में बिल्कुल भी फ़र्क नहीं आता, क्योंकि जो चीज़ फ्रीज़ हो जाती है उसकी लाइफ वहीं पर रुक जाती है, तो उसके टेस्ट में फ़र्क नहीं आता। ये स्ट्रॉबेरीज़ हैं, आजकल सीज़न है स्ट्रॉबेरीज़ का और बहुत अच्छी फ्रेश स्ट्रॉबेरीज़ आई हुई हैं। जैसे जैसे टाइम गुजरता जाता है फिर स्ट्रॉबेरीज़ जो है ना वो आहिस्ता आहिस्ता ख़राब होना शुरू हो जाती हैं। और वैसे भी जब आप घर लेकर आते हैं तो ये थोड़ी देर अगर रखी रहे तो ख़राब होना शुरू हो जाती है। तो इनको मैंने सिरके में थोड़ी देर भिगो के, ताकि ये पेस्टिसाइड्स होते हैं इसके अंदर, तो वो ख़त्म हो जाए, तो अच्छी तरह से इनको धोकर फिर इनके पैकेट बना के रख दें। तो आप अपने जूस के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, शेक बनाएं जो भी। आ, इसी तरह से चटनी बनाने के लिए भी काफ़ी देर आपको धनिया पुदीना पीसना पड़ता है, तो आप पहले से ही धनिया और पुदीना ले आएँ, उसको वॉश करके अच्छी तरह से मिर्चें, और जिस तरह से आप चटनी बनाते हैं उसका उसको आप एक जग में डालें और उसका पेस्ट बना के, और इस तरह से ब्लॉक्स जिस तरह से लेमन के बनाए थे, तो आप एक ब्लॉक जो है ये आप चटनी के लिए अगर यूज़ करना है तो आप इफ्तारी से रूम टेम्परेचर में थोड़ी देर पहले रखें और निकाल के आप चटनी बना सकते हैं। ये स्प्रिंग अनियंस है, वाइट पार्ट भी है और ग्रीन पार्ट, मैंने अलग-अलग इसको पैक किया है। ये कभी भी आपको चाहिए हो आप फ्रीज़र से निकालें और अपने किसी भी डिश में यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह से अदरक लहसुन तो आप सब सभी को मालूम होगा कि किस तरह से फ्रीज़ किया जाता है, लेकिन जो लोग फ्रेश लहसुन बनाते हैं या अदरक लहसुन जिनको फ्रेश कुटा हुआ पसंद होता है और आपके पास इतना टाइम भी है तो आप कर सकते हैं। तो आप इस तरह से इनकी अलग अलग करके रख लें, इसमें से थोड़ा सा तकरीबन आपका टाइम बच जाएगा। और अगर आप फ्रीज़ करके रखना चाहते हैं तो आप इनका पेस्ट बना लें और फ्रीज़ करके रखें। लेकिन मैं आपको प्रेफर नहीं करूँगी कि आप बॉटल में फ्रीज़ करके रखें। ये बॉटल आप इस तरह से जवे अलग करके इसको फ्रिज में रखेंगे। और ये देखिए मैंने पेस्ट बनाकर इसको उसी तरह से ब्लॉक बना के तो इसका, इसको ज़िप लॉक बैग में बंद कर दिया है। एक ब्लॉक जो है वो तकरीबन एक टेबल स्पून के बराबर होता है। तो आप ये एक ब्लॉक निकाल कर अपनी हड्डी हांडी में डालें या आपको दो चाहिए तो आप दो डाल सकते हैं। अगर आप बॉटल में रखेंगे तो वो बॉटल में जो है इसका कलर फ़र्क हो जाता है, ग्रीन हो जाता है अक्सर, चाहे आप ऑयल डालें चाहे सिरका डालें जो भी, लेकिन मेरा सही तजर्बा नहीं है इसके साथ। तो ये थोड़ी सी टिप्स हैं जिससे आप अपना टाइम वेस्ट बचा सकते हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक और शेयर कर दें। उम्मीद है आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी और मेरे चैनल पर नए हैं तो उसको सब्सक्राइब कर दीजिए। अल्लाह हाफिज़।